कौन हनुमान बटुक बटुक मतलब भूदेव ब्राम्भर हनुमान ये कब बने जब पंपा सरोबर के किनारे राम जी लक्षमन जी पहुँच गए तब विप्रका भेस धारन करके हनुमान जी आए इसे बटुक हनुमान कहा गया राम जी ने कहा कौन हो हनुमान जी ही बोल पड़े आप दिखने में तो छत्रिय लग रहे हो पर छत्रिय नहीं हो आप ब्रह्म हो वहाँ पर हनुमान जी के बटुक दर्शन हुए इस बटुक दर्शन को पांचमा दर्शन कहा इसका क्या उद्देश है क्या होता है पांचमे दर्शन का ध्यान करने से पंचम दर्शन ध्यान करने से किसी भी प्रकार का अमंगल नहीं हो सकता है क्यों हनमान जी तो सयम है पर हनमान जी के स्वामी कौन है जरा बताओ कौन है और राम जी कौन मंगल भावन आ मंगल आरी वंगल भावन या वंगल आरी विवाहू सुदस रत आजर बिहारी विवाहू सुदस रत आजर बिहारी हनमान जी के स्वामी राम जी राम जी हैं मंगल भावन ये चौपाई तो हर हिंदू को आती होगी आती है न तो गाओ मंगल भावन या मंगल आरी मंगल भावन या मंगल आरी तो राम जी मंगल भावन है क्या हनमान जी है आपने कहा पंडिजी के अमंगल नहीं होगा तो क्या हनमान जी मंगल भावन है हां है कहां उत्तर है मंगल मूरति मारुति दंडनननननननननननननननननन श्री राम जये राम जये राम स्री राम जय राम जय राम जय राम राम जी भी मंगल भवन है, और हनमान जी भी मंगल मूरत मारूती नंदन तो मंगल भवन अमान जी भी है मंगल मूरती हनमान जी है मंगल भवन राम जी है जो पांचमी मूरती बटुक हनमान का दर्सन करेगा या उनकी पूजा करेगा उसके घर अमंगल होने बाला